हारु फीक्स सैमसंग एफिफ्टी हेटफॉन सिंबॉल प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों स्वागर है अब सभी का तिकराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो हेटफॉन सिंबॉल प्रॉब्लम यहापे सॉल सब्सक्राइब करें तो सब्सक्राइब करते हुए बैल आइकन को क्लिक करें और अगर आप उनलाइन पैसा कामाना चाते तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों ज की जो छी रोते हैट फॉन प्लग करने का उसको साफ करके देखिए ठीक है आप एक एरबड ले सकते हैं उससे आप साफ कर सकते हैं ठीक है ओंगर कर संबकर देखिए करें बॉरिद क comprend a पर котором प्रॉब्म इशू आ जाते हैं तो आपको साफ करके देखना है और जो हेड़फोन आप यूज कर रहा है वह चेक करके देखे वर्किंग कंडिशन पर है या नहीं है सपोर्टेट है या नहीं है वह आप चेक करें एंडेंट देखिए आपका प्रॉब्म सॉल्फ होता है या अच्छी वाद है अगर नहीं होते तो आप अपने हेडफोन को जो है अच्छे से एक बार जोर से प्लक कीजिए और जोर से आप उसको बाहर पर निकाल दीजिए जैसे करते हैं कई बार ठीक है तो आपको दोस्तों यह जो चीज़से फास्ट में करना होगा एक बार जो है आप स्पीट से अपने एरफोन को प्लक कीजिए और स्पीट से जो है आप उसको बाहर पर निकाल भी दीजिए कई बर दोस्तों यह सा बैसिक सॉलिशन करने से प्रॉब्लम चले जाते हैं आपको यह सजेस्ट करो इसलिए क्यूंकि दोस्तों काम करते हैं सब सब स्विशन चाहे तो आप एक बार अपने mobile को restart भी करके देखे restart करने के बाद आपका problem solve हो जाना चाहिए अगर solve हो जाते हैं यह सारे solution करने के बाद आपका problem तो अच्छी बाद है लेकिन मान लिजे आपको अभी भी अगर problem आ रहा है तो आपको करना क्या है तो दोस्तो आप setting पर जाए software update करें software को update करें software update करने के बाद दोस्तों यह problem अगर fix होना है तो वो fix हो जाएगा ठीक है तो check कीजिए software update है या नहीं है software update करना बहुत ही जरूरी है सारे सार आपका bluetooth बगएरा जो है बन करके ही राखिये ठीक है और software update करने के बाद चेक करके देखे solve हो जाएगा आपका problem by any chance अगर fix नहीं होते हैं तो जाए दोस्तों mobile के setting पर general management को click करें और reset option पर जाते हुए आपको factory data select करना है और आपने mobile को factory data reset कर देना है reset पर click करें mobile password भर दे और उसके बाद factory data reset कर दीचेगा आप चाहें तो दोस्तों service center का भी मदद ले सकते हैं ठीक है वह आपको यह problem solve करके देगा लेकिन अगर आपको खुद से fix करना है तो यह सारे solution आप कीजिए solve हो जाएगा ठीक है तो इस तरह के से headphone symbol problem solve कर सकते हैं आपको वीडियो मुझा होगा तैंक्स डूराच्चिंग